अंसुलजे रहसे के एक और एपिसोड में आप सभी का स्वागत और नौलेज भूमी चैनल पे आज हम एक ऐसी रहसी में गुरिया के बार में बात कने जा रहे हैं जिसकी उम्र बढ़ी लगाना जग्का हमने अपने लाइफटाइम में बहुत सारे क्रीपी और हॉरर डॉल्स पर बेस्ट मुवीज देखी है लेकिन हम सब मानते हैं कि उनमें से सभी डॉल्स इमेजिनरी है वो राइटर की अपनी कलपना होती है हाला कि कुछ डॉल्स पर मुवीज सची भी मानी जाती है लेकिन आज मैं जिस डॉल्स का रहा से आपको बताने जा रहा हूँ वो उन सभी में सबसे अजीब है और जिसकी मिश्टरी को कोई भी स्वाल्व नहीं कर पाया हम सब जानते हैं कि डॉल्स और टॉईज कैसे पुराने होते हैं वो बहुत गंदे लगने लगते हैं जिसके बाद हम उने फेक देते हैं उनके कुछ पार्ट्स भी तूट जाते हैं लेकिन एक ऐसी डॉल है जिसकी उम्र ढली जिदो तो आपने सही सुना एक डॉल है जिसकी इंसानों की तड़ा उम्र बढ़ी कैसे बढ़ी क्यों बढ़ी ये कोई भी नहीं जानता है ये सब सुरू हुआ बहुत सालों पहले जब एक पती पतनी अपनी बेटी के लिए एक डॉल खरित के लाए उस समय क्रिसमस का दिन था और वो दोनों उस डॉल को एक तरह से गिफ्ट के तौर पर अपनी बेटी के लिए लाए थे और वो लर्की भी उस ड्ल को देख के काफी खुश हुई जैसे जैसे समय भी था वो लर्की बड़ी होती गई और वो उस डॉल के साथ खेलती थी और तब तक सब कुछ नॉर्मल था कुछ सालों बाद जब वो डॉल पुरानी हो गई और तूट गई तो हस्बिन वाइफ ने उस डॉल को स्टोर रूम में रख दिया क्योंकि अब उनकी बच्ची उस डॉल के साथ नहीं खेलती थी और वो बहुत पुरानी भी हो चुकी थी उन दोनोंने उस डॉल को एक डब्बे में सील करके स्टोर रूम में रख दिया था जिसके बाद उन्होंने उस डॉल को कभी नहीं देखा तब शुड़ हुआ मेन रहस्य लगभग 10 साल बाद उन लोगों को अपने स्टोर रूम में जाना पड़ा किसी काम से और उन लोगों की नजर उस डब्बे पे पड़ी जिसमें उन्होंने उस डॉल को रखा था फिर उन्होंने जाके उस डब्बे के सील को तोड़ा और उस डब्बे को खोला और जो उन्होंने अंदर देखा उसने उन्हें पूरी तरह से हिला दिया बाहर से उस डब्बे का सील बिल्कुल नॉर्मल था जैसे पता चल रहा था कि उस डब्बे को किसी ने बीच में नहीं खोला है लेकिन डब्बे के अंदर उन्होंने देखा कि उस डॉल की उम्र ढल चुकी है वो डॉल अब एक बुड़ी जैसे लग रही थी और वो डॉल बिलकुल अलग थी जैसे उन्होंने उस डॉल को उस डब्बे में रखा था उस डॉल के चेहरे पर रिंकल्स आ गए थे और उसके हाथ पैर और सभी बोड़ी पाट पुरी तरह से एक बुड़ी औरत जैसे लग रहे थे एक और वीर्ड फैक्ट था उसके आईज उन फैमिली वालोंने कहा था कि उस डॉल की आईज यूमन जैसे लग रही थी जिससे वो काफी शौक हो गए और डर भी गए उस बुरी डॉल को देखने के बाद वो लोग बहुत ज्यादा डर गए और डरते भी क्यों ना आज तक हमने किसी डॉल की उम्र ढलते देखा है क्या ता उस डॉल का रहासी कैसे ढली उस डॉल की उम्र वो आज तक कोई भी नहीं जानता है क्योंकि उस जगह के बाद किसी को नहीं पता है कि वो डॉल और वो फैमली वो दोनों कहां गए और उन लोगों की कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है और कहानी के अंद से तो ऐसा लगता है कि वो सभी कोई imaginary character थे जो कि हवा में गायव हो गए और उन्हें कोई भी नहीं देख पाया लोग उस डॉल को भूदिया डॉल मानते हैं लेकिन हम कुछ कह नहीं सकते क्योंकि उसके बाद उस डॉल को किसी ने देखा ही नहीं है तो यही थी एक और बहुत दरावनी और अंसॉल्ड मिश्टरी नौलेज भूमी चैनल पे जल्दी ऐसी एक और कहानी के साथ हम मिलेंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजी और चैनल पे बने रहिए